नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel mehra classes में। तो दोस्तों ऑलरेडी आप सभी को पता है कि एमपी सेट का जो एग्ज़ाम है दिसंबर 2024 में होने जा रहा है और जिन्होंने भी इसके फॉर्म फिल किया है उनके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम एग्ज़ाम पैटर्न एंड सिलेबस पर डिस्कशन करने वाले हैं। साथ में यदि आपने फॉर्म फिल किया है तो आपको 30% तो लाना ही लाना है पर पेपर में। जी हाँ दोस्तों, और 50 दिन ही शेष बचे हुए हैं, तो तैयारी हमें किस तरीके से करना होगा और क्या कंडीशन है और पीजी में कितना परसेंट होना चाहिए और 30% हर एक पेपर में किस तरीके से काउंट करें हम, तो इसके रिगार्डिंग दोस्तों हमें चलना होगा आगे की ओर। और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट जरूर करना चाहेंगे, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो और इसी तरह से अपडेट लेना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे की। तो चलिए दोस्तों, अभी हम आपको लेकर आए हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट सॉरी नोटिफिकेशन पर, राजपात्रता परीक्षा 2024। इसके फॉर्म ऑलरेडी भर चुके हैं। अभी काफ़ी कैंडिडेट हमारे पास एसएमएस या कॉल कर रहे हैं, सर क्या एमपी सेट के फॉर्म रीओपन हो सकते हैं? तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि इसके फॉर्म ऑलरेडी भर चुके हैं। जिन्होंने भी इसके फॉर्म फिल नहीं किए हैं अब उनके लिए कोई चांसेस नहीं है। हो सकता है कि 2025 में एक बार एमपी सेट के फॉर्म फिर से भरा सकते हैं, एग्जाम हो सकता है तो आप उसमें बिल्कुल भर सकते हैं, या फिर दिसंबर में नेट का एग्जाम आ रहा है उसमें आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। लेकिन इसके रिगार्डिंग तो अभी ऐसा कोई अपडेट नहीं है, क्योंकि अब तो आपका एग्जाम ही पास में है। तो चलिए इसमें क्या-क्या कंडीशन है वो हम आपको बता देते हैं। तो आपका जो विज्ञापन है वो 15/3/2024 को जारी हुआ था। चलिए ये तो हमारा पूरा नोटिफिकेशन था, इसमें हमें कोई जो फॉर्म फिल नहीं किए थे, कंडीशन थी कब से लेकर कब फिल करना है, ये सब <clears throat> ऊपर हम छोड़ा है और उसकी हमें जानकारी भी अब नहीं लेना। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों कि महत्वपूर्ण बिंदु, राजपात्रता परीक्षा 2024 को OMR आधारित ऑफलाइन पद्धति से आयोजित की जाएगी। जैसे कि नेट का एग्जाम होता है वैसे आपका एग्जाम नहीं होगा, नेट का एग्जाम ऑनलाइन होता है, लेकिन आपका जो एग्जाम है वो ऑफलाइन होगा, OMR seat पर लिया जाएगा और एक ही दिन आपका पेपर होगा। ऐसा नहीं है कि अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग-अलग डे में होगा, क्योंकि नेट का एग्जाम अलग-अलग डेट में होता है, लेकिन आपका जो है एक ही दिन में होगा, दोनों प्रश्न पत्र एक ही दिन में कंडक्ट किए जाएंगे। राजपात्रता परीक्षा 2024 अंग्रांकित 20 विषयों के लिए आयोजित की जाएगी। जो अभी एग्जाम हो रहा है वो 20 सब्जेक्ट के लिए हो रहा है। राजपात्रता परीक्षा 2024 में दो प्रश्न पत्र होंगे, एक तो है पेपर 1 और पेपर 2। जी हाँ दोस्तों, पेपर 1 और पेपर 2, जैसे कि पेपर 1 है वो आपका कितने नंबर का होगा, 50 नंबर का, और पेपर 2 जो होगा वो भी आपका हंड्रेड नंबर का होगा। प्रत्येक प्रश्न पत्र दो प्रश्न मतलब दो नंबर के होंगे, है ना। तो इस तरीके से सौ नंबर यहाँ हो जाएंगे आपके और इसी तरीके से दो सौ नंबर यहाँ हो जाएंगे, तो तीन सौ नंबर का आपका पेपर होगा। यहीं पे हम आपको बता देते हैं दोस्तों कि आपको तीस परसेंट लाना ही लाना है। दोनों पेपर अभी इसमें कंडीशन भी आएगी आगे हम बताएंगे। तो दोनों को मिलाकर यदि आप S C, S T, O B C, E W S category से बिलोंग करते हैं तो आपको थर्टी फाइव परसेंट लाना है। इसके बाद यदि आप अनरिजर्व कैटेगरी मतलब जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको फोर्टी परसेंट लाना ही लाना है, ठीक है। यदि आप ये नहीं कर पाते हैं या इतने नंबर आप सही नहीं कर पाते हैं तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे, मतलब आपका क्वालिफाई नहीं होंगे। क्लियर है। इसके बाद भी इसमें कंडीशन है, क्वालिफाई के होने के बाद भी हमें कट ऑफ में आना होगा सिक्स परसेंट के अंडर। बाकी आपको हम आगे बताएंगे। और इसके रिगार्डिंग दोस्तों टेस्ट सीरीज चला रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल रामबाण टेस्ट सीरीज है। सभी प्रश्न पत्र हमारे पास अवेलेबल है, पेपर वन भी हमारे पास है और पेपर टू में जितने भी सब्जेक्ट हैं, बीस पेपर हैं, उसकी सबकी टेस्ट सीरीज हमारे पास अवेलेबल है। तीन सौ दस रुपये पर पेपर आपको मिल जाएंगे, बिल्कुल आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे जो एप्लीकेशन है उसकी लिंक मिल जाएगी, आप उसको डाउनलोड कीजिए और चेकआउट कर सकते हैं। और इसके बाद हमारा ये नंबर है nine two double zero nine two five eight three zero, ठीक है ना। इस पे आप हमें कॉल या एसएमएस कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं। टेस्ट सीरीज मात्र तीन सौ दस रुपये की है, जिसमें पाँच हज़ार प्लस एमसीक्यू आपसे दिए जाएंगे, साथ में नोट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे और पीवाईक्यू क्वेश्चन भी आपको दिए जाएंगे। साथ में लास्ट मोमेंट में आपकी कुछ लाइव क्लासेस भी हम कंडक्ट करा देंगे मात्र इसी तीन सौ दस रुपये की फीस में। तो बिल्कुल आप ज्वाइन कीजिए। मुझे तो नहीं लगता दोस्तों कि इतनी ज़्यादा फीस है। और इसके बाद यदि आप इस एग्जाम को क्वालिफाई कर लेते हैं तो एमपी गेस्ट फैकल्टी में आप बिल्कुल एलिजिबल हो जाएंगे। साथ में दो हज़ार पच्चीस में भी असिस्टेंट प्रोफेसर की एग्जाम आ रही है, उसके लिए भी आप एलिजिबल हो जाएंगे। तो बिल्कुल आप अभी से तैयारी में जुड़ जाइए, मात्र पचास दिन शेष बचे हुए हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम इसको समझते हैं कि आखिर में क्या है। थोड़ा सा नीचे हम स्क्रॉल करेंगे दोस्तों, इसमें मेन मेन पॉइंट ही हम समझेंगे। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता, ठीक है ना। तो यहाँ पे दिया है अभ्यंतरी केंद्रीय अधिनियम या राज्य अधिनियम द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय या शैक्षणिक संस्थान या विश्वविद्यालय अनुदान आयोग उन्नीस सौ छप्पन, ठीक है। इसके बाद अनारक्षित श्रेणी के अभ्यर्थी हेतु स्नातकोत्तर उपाधि में न्यूनतम पचपन प्रतिशत अंक तथा आरक्षित श्रेणी केवल मध्य प्रदेश के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, क्रीमी लेयर को छोड़कर तथा दिव्यांगजन अभ्यर्थी हेतु पचास प्रतिशत अंक होना अनिवार्य है। जैसे कि दोस्तों आपने फॉर्म फिल किया है तो आपके यूजी सॉरी पीजी में पचास प्रतिशत पचपन प्रतिशत तो होना चाहिए। हम आपको क्लियर बता देते हैं, जिनका फॉर्म फिल कर चुके हैं वो तो फिर क्लियर है, लेकिन दोस्तों जिन्होंने रनिंग कंडीशन में फॉर्म फिल किया था। रनिंग कंडीशन मतलब आप पीजी कर रहे हैं, ठीक है ना, पीजी में आप थर्ड सेमेस्टर में है या फिर फोर्थ सेमेस्टर में, ठीक है ना, और आपने सेट का फॉर्म फिल कर दिया। सपोज that करो कि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं और जनरल कैटेगरी में आपने रनिंग कंडीशन में फॉर्म फिल किया है और आपका फोर्थ, थर्ड में या फोर्थ में बाद में टोटल परसेंट 55 से कम हो जाता है, ठीक है ना, 55 से कम है, और यदि आपने सेट क्लियर भी कर लिया तो आपको जो सेट का सर्टिफिकेट है वो रद्द माना जाएगा। क्लियर है। यही कंडीशन किसके साथ है, रिजर्वेशन कैटेगरी के साथ, उनको 5% का यहाँ पे छूट मिली है। तो आपका भी यदि आप रनिंग कंडीशन में हैं और आपने set_exam क्लियर कर लिया है, इसके बाद पीजी का परसेंट 50% से कम रह जाता है किसी भी कारणवश, ठीक है, तो आपका सर्टिफिकेट भी रद्द माना जाएगा। ये बात अच्छी तरीके से समझ लेना है दोस्तों। यदि आप आपकी रनिंग कंडीशन है और आपका फॉर्म फिल किया है तो बिल्कुल उसकी भी तैयारी आप अच्छे तरीके से कर लेना, क्योंकि यहाँ भी कंडीशन लगी हुई है। यूजीसी की गाइडलाइन से क्राइटेरिया है, इसको हमें पूरा करना ही होगा, तभी ही हम इसमें आगे बढ़ सकते हैं। चलिए अब हम आगे लेके चलते हैं आपको। ओके, ये तो हम समझ चुके हैं। अब इसके बाद हम आगे लेके चलते हैं तो राजपात्रता परीक्षा परिणाम का घोषणा, और इसके बाद दोस्तों जो हमने बताया है, जैसे कि यहाँ पे देखिए, हाँ ये चीज़ है, ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों तो श्रेणी है, श्रेणी है एक तो जनरल कैटेगरी, और इसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो आरक्षित श्रेणी, अनुसूचित, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और नॉन क्रीमीलेयर एवं दिव्यांग जन। तो इसके लिए देख, देख सकते हैं दोस्तों कि आप यदि जनरल कैटेगरी मतलब अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो दोनों प्रश्न पत्रों में यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है, दोनों प्रश्न पत्रों में अर्जित प्राप्तांक मिलाकर न्यूनतम अर्हता का प्रतिशत कितना होना चाहिए, 40% होना चाहिए। क्लियर है ना, 40% लाना ही लाना है दोनों को मिलाकर। अब कुछ कंडीशन ऐसी बोल रहे थे पिछली बार के पहले पेपर में भी 40 होना चाहिए, दूसरे पेपर में भी 40 होना, होना चाहिए, वैसे ऐसा भी होना चाहिए। क्लियर है। लेकिन इसमें क्या लिखा हुआ है, दोनों प्रश्न पत्रों में अर्जित, दोनों प्रश्न पत-, पत्रों में अर्जित प्राप्तांक मिलाकर न्यूनतम अर्हता का प्रथम। तो प्राप्तांक और पूर्णांक, प्राप्तांक मतलब आपका जो भी प्राप्तांक आ रहा है, जैसे कि 300 नंबर का तो पेपर है हुआ है आपका, ठीक है ना, आप 40% इसका अपन निकाल के देख लेते हैं, ठीक है ना। 40% इसका निकालेंगे तो यहाँ पे देखेंगे 300 इंटू चालीस प्रतिशत और इसके बाद हम 100 से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है ना। तो एक जीरो से एक जीरो को जहाँ पे चले जाती है, एक जीरो यहाँ से, आप कितने बचे 40 इंटू तीस, तो 40 दिया 120, ठीक है ना। 300 में से 120 क्वेश्चन आपके सही होना चाहिए, ये 40% के लिए। इसी के साथ इसमें यदि हम कम करेंगे तो ये और भी कम हो जाएंगे। क्लियर है, ठीक है। तो इसका भी हम निकाल लेते हैं। चलिए, तो तीस पर, सॉरी, 300 नंबर का ये हो जाएंगे आपके तीन सौ, एक सौ बीस के। और इसके बाद यहाँ पे हम देखेंगे तो दोस्तों अभी जो हमने बताया, जैसे कि हम यहाँ पे बताया हमने कि 120, इसको हम थोड़ा सही कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि 120 प्रश्न बताए, 120 प्रश्न नहीं है, ये 120 मार्क्स हो जाएंगे, क्योंकि मैंने 300 क्वेश्चन में से बता दिए हैं, सॉरी 300 टोटल जो अंक है उसके बता दिए हैं। तो यहाँ पर देखेंगे तो तीन सौ, एक सौ बीस प्रश्न, आ, जो आ, प्रश्न बता रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे हमने बताया 120 मार्क्स, ठीक है ना, वो गलत बता दिए, बी 120 मार्क्स आना ही चाहिए। इसके प्रश्न कितने बन रहे हैं, हम 2 से डिवाइड कर देते हैं तो आपके यहाँ हो जाएंगे 60। 60 क्वेश्चन सही होना चाहिए पेपर 1 और पेपर 2 में। कितने क्वेश्चन में से, कितने टोटल 150 क्वेश्चन में से, ठीक है ना। पेपर 1 में 50 क्वेश्चन और पेपर 2 में कितने क्वेश्चन हो जाएंगे आपके, 100 क्वेश्चन हो जाएंगे। तो टोटल 150 क्वेश्चन में से 60 प्रश्न आपके सही होना चाहिए। क्लियर है। इसके बाद यदि आप ये कैटेगरी में जाएंगे, आप रिजर्व कैटेगरी में, तो लगभग आपके बावन तिरपन क्वेश्चन सही होना चाहिए, ठीक है ना, तब जाके आप क्वालिफाई हो जाएंगे। लेकिन यहीं से क्वालिफाई से ही काम नहीं चलेगा दोस्तों। काम इसलिए नहीं चलेगा दोस्तों क्योंकि आपको 6% में आना ज़रूरी है। जी हाँ दोस्तों, इसके रिगार्डिंग ही यहाँ पे कुछ इसमें बताए गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि द्वितीय चरण में प्रथम चरण के 6% के प्राप्तांक कुल अहर संख्या स्लॉट के मध्य प्रदेश शासन की आरक्षण नीति के अनुसार मध्य प्रदेश सामान्य प्रशासन विभाग के अद्यतन निर्देश अनुसार विभिन्न श्रेणियों के लिए निर्धारित आरक्षण प्रतिशत अनुसार अहर संख्या आवंटित कर परीक्षा में सम्मिलित अनारक्षित श्रेणी आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों को निम्न न्यूनतम अर्हता का प्रतिशत श्रेणियों हेतु <clears throat> 6% आरक्षण होगा। तो क्लियर लिखा हुआ है कि 6% में आना होगा, इतनी बात आप समझ लीजिए। और ये सिर्फ क्वालिफाई मार्क्स हैं, लेकिन हमें कट ऑफ में जाने के लिए इनसे ज़्यादा नंबर लाना होगा। सपोज डेट करो कि आपके एक 60 प्रश्न ही सही हो पाए दोनों को मिलाकर, तो आप थोड़ी नहीं आप सर्टिफिकेट मिलेगा, आपको और ज़्यादा लाना है। लगभग 150 में से 100 प्लस लाने की कोशिश कीजिए, है ना, 120 तक लाने की कोशिश कीजिए, तभी हमको सर्टिफिकेट मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही करने की कोशिश कीजिए। इसके रिगार्डिंग ही तो हम टेस्ट सीरीज चला रहे हैं दोस्तों। आपका लेवल कैसा है, आपकी तैयारी कैसी है, बिल्कुल आप उसको चेक कीजिए। क्योंकि दोस्तों जब आप टेस्ट सबमिट करेंगे, जैसे कि पेपर 1 की बात मान लेते हैं अपन, पेपर 1 आप सोल्व कर रहे हैं कोई सा भी हमारी टेस्ट सीरीज का, ठीक है ना, आप यूनिट 1 लगा रहे हैं, ठीक है ना, यूनिट 1 के भी हमने 50 क्वेश्चन लिए, इसके बाद रिवीजन में भी उसको किया है, 50 में से आपने एक एक करके सारे आ, क्या कर दिए, सबमिट करते गए, ठीक है ना। और लास्ट मोमेंट में जब आपने सबमिट किया, ठीक है ना, तो आपके 50 में से कितने नंबर आए, क्योंकि हमने जो टेस्ट सीरीज तैयार की है ना, ये 50 क्वेश्चन की ही है, ठीक है। इसके बाद टाइमिंग भी हमने इसको साठ मिनट का दिया, जैसे कि ऑफिशियल टाइमिंग भी आपको 60 मिनट ही मिलेंगे। इसके बाद एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का है, वो भी हमने 2 ही का दिया है। फिर आप कितने मिनट में और कितने क्वेश्चन सही कर रहे हैं, ये सब कुछ टाइम का मैनेजमेंट करके ही ये टेस्ट सीरीज बनाई गई है। बिल्कुल आप ज्वाइन कीजिए दोस्तों, मात्र 310 रुपये में। जी हाँ दोस्तों, 310 रुपये में ये मिल जाएगी। हमें ये नंबर हमको बार बार बता रहे हैं नाइन टू डबल जीरो, तो ये nine two five eight three zero, ठीक है ना। इस नंबर पर आप हमें कॉल कर लीजिएगा ताकि जो भी इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं बिल्कुल ले सकते हैं। मात्र 50 दिन शेष बचे हुए हैं और इसके बाद आपका जो एग्जाम सेंटर रहेगा वो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि उन शहरों की सूची जहाँ कोर्ट जहाँ परीक्षा आयोजित की जानी है, ठीक है। तो टोटल 12 सेंटर बनाए गए हैं, देख सकते हैं इंदौर, ये तो आपने पहले से ही चूज़ कर लिए होंगे, कोई दिक्कत नहीं है इसकी। और इसके बाद यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है प्रश्न पत्र कब कब कैसे होंगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों प्रश्न पत्रों के मध्य कोई अंतराल नहीं होगा, मतलब कंटिन्यू ही चलेंगे, 3 घंटे बिल्कुल कंटिन्यू होना है, ठीक है ना। इसको थोड़ा सा ऊपर समझ लेते हैं। परीक्षा योजना, राज्य पात्रता परीक्षा 2024 ऑफलाइन पद्धति से होगी, ठीक है, ओएमआर बेस पर होगी, ऑलरेडी हम बता चुके हैं। बी पॉइंट पर देखें तो इस परीक्षा में दो प्रश्न पत्र होंगे, पेपर 1 और पेपर 2। सी में देखें दोनों ही प्रश्न पत्र पाठ्यक्रम अनुसार पूर्णतः वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव टाइप पद्धति के अनुसार होंगे, मतलब आपका हर एक क्वेश्चन के एक चार ऑप्शन दिए जाएंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप रहेंगे, ठीक है ना। इसके बाद डी में देखें तो बहुविकल्पी होगा, जिसमें से सुमेलित टाइप, सत्य असत्य कथन कारण प्रकार के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी, मैचिंग टाइप के, ट्रू फॉल्स ये भी सब रहेंगे, रीजनिंग टाइप के भी रहेंगे, ठीक है ना, डी भी। इसके बाद ई वाला देखें तो दोनों प्रश्न पत्रों के मध्य कोई अंतराल नहीं होगा, कंटिन्यू ही चलना है, 3 घंटे आपको पेपर देना है। पहला प्रश्न पत्र देखें तो पहला प्रश्न पत्र आपका सभी का कंपलसरी रहता है, जैसे कि हिंदी, इंग्लिश, होम साइंस, इसके बाद कॉमर्स है, हिस्ट्री है, तो उनका मेन तो है, इसके बाद पेपर 1 भी उनका होगा। तो जितने सब्जेक्ट हो रहे हैं उनके साथ पेपर 1 तो कंपलसरी है, सभी को देना है। ये 50 प्रश्न रहेंगे इसमें और एक अंक, एक, एक प्रश्न 2 अंक का रहेगा, तो 100 अंक इन्होंने बता दिए हैं। इसके बाद सेकंड रहेगा तो चयनित ऐच्छिक विषय, मतलब जो आपका हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स जो भी है। इसके बाद इसमें 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वही एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का, तो कितने हो जाएंगे 200, टोटल कितने हो जाएंगे 150 प्रश्न, और इसके बाद टोटल मार्क्स कितने हो जाएंगे 300। क्लियर है, 180 मिनट मतलब 3 घंटे का आपका पेपर रहेगा। इसके साथ ही आपको तैयारी करना है और जो भी जिसको डाउट है, अब यहाँ पे हम देखते हैं परीक्षा पत्र का माध्यम हिंदी इंग्लिश दोनों में ही रहेगा, नो प्रॉब्लम।
इसके बाद आवेदन कैसे भरना है वो तो ऑलरेडी भर चुके हैं। इसके बाद यहाँ पे देखें तो ये 20 सब्जेक्ट हैं। केमिकल साइंस में कौन-कौन से सब्जेक्ट है ऑलरेडी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रसायन शास्त्र, कार्बनिक रसायन शास्त्र, भौतिक रसायन शास्त्र, व्यवहारिक रसायन शास्त्र, पर्यावरण रसायन शास्त्र, इसके बाद फार्मास्यूटिकल रसायन शास्त्र होगा, अकार्बनिक रसायन शास्त्र हो गए, फिर विश्लेषणात्मक रसायन शास्त्र, देन बहुत सारे सब्जेक्ट है। इकोनॉमिक्स में भी आ, है, कितने one two three four subject हैं। और एमबीए वाले जैसे सकते बोल रहे थे इकोनॉमिक्स का फॉर्म फिल कर सकते हैं, MBA master of business economics, economics का फॉर्म फिल करेंगे, इकोनॉमिक्स इकोनॉमी करेंगे। और एमबीए जिन्होंने कर रखा है वह भी इकोनॉमिक्स का फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके बाद यदि यहाँ पे हम देखें दोस्तों तो यहाँ पे इंग्लिश है, ज्योग्राफी है, हिंदी है, हिस्ट्री है, होम साइंस है। इसी के साथ यहाँ पे लाइफ साइंस भी दे, लाइफ साइंस के यहाँ पे देखें तो दोस्तों तो लाइफ साइंस के यहाँ पर इसके बारह सब्जेक्ट हैं इसके अंतर्गत। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बॉटनी, जूलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, बायो माइक्रोबायोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी है, बायोसाइंस है। तो इसमें से किसी ने भी आप फॉर्म फिल किए हैं तो बिल्कुल आप जीव विज्ञान का फॉर्म किया ही होगा और इसकी भी टेस्ट सीरीज हमारे पास अवेलेबल ही है, ठीक है। और इसके बाद बहुत ट्वेंटी सब्जेक्ट है टोटल, ठीक है। और पोस्ट ग्रेजुएशन में आपके पास क्या होना चाहिए, master of commerce, master of library science, master of literature, master of science, master of statistics, master of arts, master of physical education, master of physical education and sports science, then integrate B S M S, then master of law, ठीक है। तो ये आपका पीजी में है तो ही आप आवेदन कर पाएंगे, ये तो ऑलरेडी आप जानते ही हैं और क्योंकि फॉर्म फिल आप हो ही चुके हैं। तो आज के लिए बस इतना ही है। इसी टाइप से कुछ आ, क्लासेस हम लेकर आते रहेंगे और अब इसकी तैयारी भी करने में जुट जाइए क्योंकि अब हमारे पास समय नहीं है। क्लियर है दोस्तों? जो भी डाउट है आपके माइंड में इसके बाद भी तो हमें यूट्यूब कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज के रिगार्डिंग जो नंबर दिए हैं उस नंबर पर आप हमें कॉल या एसएमएस कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही है दोस्तों, फिर से मिलेंगे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।